Hey guys, welcome back to my channel. तो आज हम लोग थोड़ा सा सीरियस टॉपिक पे बात करेंगे, क्योंकि अभी covid19 के वजह से सबको जानना ये बहुत ही ज़रूरी है कि जो हम लोग सबको SPO2 के बारे में बात करते हैं, ऑक्सीजन सैचुरेशन के बारे में बात करते हैं, वो एक्चुअली है क्या, क्योंकि SPO2 बहुत ही ज़रूरी है एक कोविड पेशेंट को आइडेंटिफाई करने के लिए। तो SPO2 के बारे में मैं जितना हो सके आज मेरे वीडियो में बताऊंगी, ताकि आप लोगों को ये जानकारी हो कि एक्चुअल में SPO2 है क्या और आप लोगों को इजी हो समझने में। सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊंगी कि SPO2 actual में है क्या। SPO2 का मतलब होता है ऑक्सीजन सैचुरेशन। ऑक्सीजन सैचुरेशन है क्या फिर? ये एक्चुअली हम लोग के जो खून में ऑक्सीजन कैरी करने का क्षमता होता है ना, वो होता है। It is the measurement of the oxygen carrying capacity of haemoglobin of blood. तो हम लोग के ब्लड में हीमोग्लोबिन रहता है, ये सबको पता है। उस हीमोग्लोबिन में ऑक्सीजन अटैच होके कैरी होते हैं हम लोग के पूरे बॉडी में। हम लोग का पूरा बॉडी में जितने भी ऑर्गन्स है सब में ऑक्सीजन जाना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि सारा ऑर्गन्स को नॉर्मल काम करने के लिए ऑक्सीजन बहुत ही जरूरी होता है। Haemoglobin of the blood is going to carry the oxygen along with it. तो ये सिंपल वर्ड्स में हो गया कि SPO2 या ऑक्सीजन सैचुरेशन एक्चुअली क्या है। हम लोग आएंगे ऑक्सीजन सैचुरेशन या फिर SPO2 का नॉर्मल लेवल कितना होना चाहिए बॉडी में। तो एक एवरेज ले लेते हैं। एक एवरेज में ऑक्सीजन सैचुरेशन हम लोग के बॉडी में रहना चाहिए 95%। ये एक एवरेज है। तो अगर आप लोगों का SPO2 या ऑक्सीजन सैचुरेशन 95% है then it is okay, और 95% से ज्यादा है तो बहुत ही अच्छा है, 95 से 100 के बीच में है then it's very good. लेकिन यहाँ मैं एक चीज स्पेसिफाई करना चाहूंगी कि कोई कोई इंसान को होता है कोई क्रॉनिक लंग डिजीज, तो जिन लोगों को क्रॉनिक लंग डिजीजेस है, देखा जाता है कि उन लोगों का SPO2 level 90% के आसपास रहता है, जैसे 91% या 92%। तो मैं इसमें बोलना चाहूंगी कि that is normal for that individual, वो उस इंसान के लिए नॉर्मल है क्योंकि उनको एक क्रॉनिक लंग डिजीज है। लेकिन हाँ, अगर आपका 90% से नीचे ऑक्सीजन सैचुरेशन जा रहा है, फिर थोड़ा सा है उसमें चिंता करने का बाद आप लोग डॉक्टर से जरूर कंसल्ट कीजिए, क्योंकि कोविड एक्चुअली अटैक करता है आपके लंग टिश्यूज पे। तो लंग टिश्यूज पे अटैक करके लंग को ब्लॉक कर देते हैं। इसमें क्या होता है, वो ऑक्सीजन सैचुरेशन कम हो जाता है। तो इसीलिए अगर 90% से कम आ रहा है आप लोगों का SpO2, then it is a thing to worry, please consult a doctor. हो सकता है कि सप्लीमेंटल ऑक्सीजन देने का जरूरत हो, तो इसीलिए please consult a doctor as soon as possible. तो अब हम लोग आते हैं कि कैसे मेजर करेंगे SpO2, मतलब घर पे हम लोग कैसे SpO2 को नाप सकते हैं।
तो कोविड की वजह से सबको ऑलमोस्ट पता है SpO2 के बारे में। Almost everybody knows about SpO2, at least सबको नाम एक बार सुने हैं कि SpO2 है क्या। घर पे मेजर करने के लिए एक डिवाइस है जिसका नाम है pulse oximeter. Pulse oximeter मेरे पास यहाँ पे दो है, दो अलग अलग ब्रांड का pulse oximeter है। तो पल्स ऑक्सीमीटर्स बहुत एक्सपेंसिव नहीं आते हैं, आप लोग ऑनलाइन इसको खरीद सकते हैं, बहुत ज़्यादा प्राइस नहीं है। यहाँ पे जो दो पल्स ऑक्सीमीटर्स है दोनों अलग ब्रांड का है, तो इन लोगों का प्राइस करीब 3000 के अंदर है, मतलब it is less than 3000 I guess. मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है प्राइसेस, बट मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, मैं कहाँ से खरीदी थी along with the prices. Just now I don't remember the prices but I will provide the link. तो कैसे यूज करेंगे पल्स ऑक्सीमीटर्स? एक्चुअली क्लिप जैसा है, ऐसा एक क्लैंप जैसा है। तो इस ऑक्सीमीटर में आप लोगों को अपना फिंगर, आपका इंडेक्स फिंगर या आपका मिडिल फिंगर या आपका रिंग फिंगर, कोई भी फिंगर आपको इसमें इंसर्ट करना है। तो गर्ल्स, फॉर गर्ल्स आप लोग कोशिश कीजिए कि नेल पेंट ना हो, क्योंकि उससे थोड़ा सा रीडिंग में प्रॉब्लम आ सकता है। तो हम लोग अभी देखते हैं कि इसको कैसे यूज करना है। तो यहाँ एक देखिए एक होल बना हुआ है जहाँ पे हम लोग का फिंगर हम लोग डालेंगे, और ये एक क्लैंप जैसा है, यहाँ पे एक स्विच है। तो I will show you कैसे यूज करेंगे। तो क्लैंप को ओपन करेंगे, फिंगर को अंदर रखेंगे ऐसे और क्लोज कर देंगे, और इसके बाद हम लोग इसको रखेंगे अपने हार्ट लेवल पे, ऑन करेंगे स्विच को। थोड़ा सा टाइम लगता है रीडिंग आने में। रीडिंग आने के बाद I will show you the reading. तो देखिए यहाँ पे दो रीडिंग्स हैं, I don't know if it's visible. One is 98, one is 98 and another is 85। तो ये 98 और ये 85 है क्या, कौन सा है हम लोगों का SpO2? 98 जो है, 98, यस this 97 98, ये हम लोग का SpO2 है। तो ये थोड़ा सा फ्लक्चुएट करता है, आपको 3 रीडिंग देगा, कभी कभी हो सकता है ये थोड़ा ज्यादा दे, थोड़ा कम दे, लेकिन आपको एक एवरेज निकालना है। तो मेरा जैसे 97 आ रहा है, कभी 99 आ रहा है, तो I will take an average कि मेरा 98 है SpO2, और यहाँ पे मेरा पल्स दिखा रहा है। तो ऐसे हम लोग मेजर करेंगे। मेजर करने के बाद हम लोग ऐसे क्लैंप को खोलेंगे, बंद करेंगे और अपने आप मशीन बंद हो जाएगी। तो हम लोग को इसको स्विच ऑफ नहीं करना है, अपने आप ही ये स्विच ऑफ हो जाने वाला है जैसे ही हम लोग अपना फिंगर हटा लेंगे। तो देखिए ये स्विच ऑफ हो गया। तो थोड़ा सा साइंस बता देती हूँ कि कैसे एक pulse oximeter आपका SpO2 को नापता है, कैसे मेजर करता है। तो जो ब्लड में हम लोग का ऑक्सीजन कैरिंग हीमोग्लोबिन है, मतलब जो हीमोग्लोबिन में ज्यादा ऑक्सीजन है, जो हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन कैरी कर रहा है, वो हीमोग्लोबिन थोड़ा सा डार्क इन कलर होता है। तो ऑक्सीमीटर में लाइट सेंसर्स होता है, तो वो लाइट सेंसर्स आपके हाथ में जब जा रहा है, पास कर रहा है आपकी उंगली से, तो वो जो हीमोग्लोबिन पास कर रहा है ना आपके ब्लड में, जो हीमोग्लोबिन डार्क कलर है उसको ये डिटेक्ट करता है लाइट सेंसर से और इसको ट्रांसलेट कर देता है एक रीडिंग में जो आपका आता है मॉनिटर में। This is the science behind the pulse oximeter. तो आप लोगों को मैं इंफॉर्मेशन दे देती हूँ, छोटा सा इंफॉर्मेशन है कि अकॉर्डिंग टू मेनी स्टडीज ये देखा गया है, बहुत स्टडी हुआ है और बहुत सारा एक्सपेरिमेंट करके ये देखा गया है कि मिडिल फिंगर में थोड़ा ज्यादा एक्यूरेट आता है आपका SpO2 reading in the pulse oximeter. ऐसा नहीं है कि आप लोग यूज नहीं कर सकते इंडेक्स फिंगर या रिंग फिंगर में, बट ये देखा गया है इन मेनी स्टडीज, बहुत सारे सब्जेक्ट्स को स्टडी करके देखा गया है कि मिडिल फिंगर में आपका थोड़ा सा एक्यूरेट आता है SpO2। तो that was a small piece of information. इसमें और एक रीडिंग आया था pulse rate. तो pulse rate क्या है, pulse rate का नॉर्मल रेंज क्या है? तो pulse rate या heart rate, actually pulse rate या हार्ट रेट होता है कि आपका जो हार्ट है वो पर मिनट कितना बार बीट कर रहा है, कितना बार धड़क रहा है। तो that is the meaning of heart rate और pulse rate. तो हम लोग टेक्स्ट बुक्स में we have studied that the normal heart rate is 72 beats per minute. Per minute 72 beats है नॉर्मल, एक एवरेज निकाल के ये बोला गया है। लेकिन बहुत सारे स्टडीज को करके देख के प्रैक्टिकली देखा गया है कि एक रेंज है pulse rate का, एक हार्ट रेट का एक रेंज है जो नॉर्मल मान सकते हैं हम लोग, वो है 60 to 100। 60 to 100 beats per minute का जो रेंज है वो हम लोग नॉर्मल मान सकते हैं। तो ये pulse rate या हार्ट रेट थोड़ा सा डिपेंड करता है आपके फिजिक पे, आपके लाइफस्टाइल पे, और अगर कोई अंडरलाइंग डिजीज है, अगर कोई अंडरलाइंग कार्डियक प्रॉब्लम है या व्हाटएवर, थोड़ा सा ये सब चीज में डिपेंड करता है pulse rate. ऐसा नहीं है कि सबका pulse rate 72 आना चाहिए या 80 आना चाहिए। I am sure 70 से 80 के बीच में बहुत ही कम लोगों का pulse rate आता है, बट आता है then it's very good. और हाँ, ऐसा नहीं है कि अगर आपका 60 आ रहा है तो it's bad, no, that is in between the normal range of the pulse rate. लेकिन हाँ, अगर आपका कंसिस्टेंटली बहुत ज्यादा pulse rate आ रहा है, जैसे कि 120, 115, 120, 125, तो ये थोड़ा सा ज्यादा है। हम लोग जो नॉर्मल रेंज मान रहे हैं ना, रेंज से आपका pulse rate ज्यादा आ रहा है, या फिर आपका बहुत कम आ रहा है, आपका 60 से बहुत कम आ रहा है, 50 आ रहा है, 40 आ रहा है, that is also bit less. तो ये अगर आ रहा है कंसिस्टेंटली तो आप लोग को थोड़ा सा ध्यान देना होगा, थोड़ा डॉक्टर को कंसल्ट करना होगा। तो ये था हम लोग का दूसरा रीडिंग का एक्सप्लेनेशन जो है pulse rate या हार्ट रेट। तो I am sure आप लोगों के मन में जो भी क्वेश्चंस था SpO2 के बारे में, वो सब मैं इस वीडियो में कवर कर पाई हूँ, क्योंकि मुझे लगता है covid19 के टाइम में सबको जानना जरूरी है कि SpO2 actually है क्या, कैसे हम लोग मेजर करेंगे, कैसे कौन सा रेंज में हम लोग सेफ है, कौन सा रेंज में हम लोग सेफ नहीं है। तो ये सारा चीज मैं कोशिश की कवर करने का। आप लोग कोशिश कीजिए pulse oximeter घर पे रखने का, specially due to COVID-19, because COVID-19 is attacking anyone and just anyone.
तो I think ये ज़रूरी है घर पे रखना। Be safe and thank you so much for listening till the end of the video. Do subscribe to my channel and hit the bell icon. Thank you so much.